नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू को स्किल डेवलपमेंट घोटाले मामले में शनिवार सुबह छह बजे राज्य के नंदयाल शहर में से गिरफ्तार कर लिया गया। आपराधिक जांच विभाग सीआईडी ने उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये केस 250 करोड़ रुपए से ज्यादा का है। चंद्रबाबू को तब गिरफ्तार किया गया जब नंदयाल शहर में एक जनसभा को संबोधित करने के बाद वे एक बस में आराम कर रहे थे। गिरफ्तारी के बाद उन्हें मेडिकल जांच के लिए नंदियाल अस्पताल ले जाया जाना था, लेकिन उनके मना करने के बाद कैंप साइट पर ही उनका मेडिकल चेकअप किया गया। यहां से उन्हें विजयवाड़ा में ले जाया जा रहा है, जहां उन्हें कोर्ट में पेश किया जाएगा। सीबीआई ने 9 दिसंबर 2021 को स्किल डेवलपमेंट घोटाले मामले में एफआईआर दर्ज की थी। इसमें 25 लोगों को आरोपी बनाया गया था। हालांकि इस एफआईआर में नायडू का नाम नहीं था। सीआईडी का दावा है कि जांच में जो बातें सामने आई है उसके आधार पर चंद्रबाबू को गिरफ्तार किया गया है। वहीं आंध्र प्रदेश पुलिस ने चंद्रबाबू के बेटे पारा लोकेश को ईस्ट गोदावरी जिले से हिरासत में लिया है। लोकेश यहां पदयात्रा कर रहे थे, उन्हें विजयवाड़ा नहीं जाने दिया गया।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।